आज हम बनाने वाले हैं करेले की रेसिपी, भरवा करेले बनाने वाले हैं, वो भी मेरे मम्मी के तरीके से, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और फटाफट से बन के तैयार हो जाते हैं ये। ये मैंने करेले लिए हैं आधा किलो के करीब, इनको हमने अच्छे से ऊपर की स्किन निकाल दी है। अब इसमें हमने डाला है थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें हल्दी। अब इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद कम से कम इसे हमें एक घंटे के लिए रख देना रेस्ट पे, ताकि इसका कड़वापन निकल जाए। और ये हमने लिए कुछ मसाले, धनिया पाउडर, कलौंजी, जीरा, मेथी और थोड़ी सी सौंफ है। इन सभी को डाल के हम रोस्ट करेंगे हल्का चटकने तक। ये देखिए हल्का हल्का कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे राई, क्योंकि राई बहुत जल्दी ही ये पक जाती है, इसलिए मैंने इसे थोड़ा सा बाद में डाला है। ये देखिए राई भी हमारी चटकने लग गई है। अब अब गैस की फ्लेम को कर देंगे बंद, नहीं तो ये मसाले हमारे जल जाएंगे। इनको बस हल्का सा लाल करना था। ये देखिए कलर चेंज हो चुका है। बस अब गैस बंद करके इसे निकालेंगे प्लेट में, होने देंगे थोड़ा सा ठंडा। मैं दिखाती हूँ आपको, देखिए कितने अच्छे से ये अच्छे से ये मैश होने लग गया है। अब इसको हम कर लेंगे मिक्सी में ग्राइंड, इसका एक पाउडर बना लेंगे। बहुत ही ज़्यादा बारीक नहीं पीसना, हल्का सा दरदरा रखना है। ये देखिए इस तरीके से हमें ये मसाला बना के तैयार कर लेना है। अब इसमें हम डालेंगे एक मीडियम बड़े साइज़ का प्याज है, लहसुन की कलियां हैं छः से सात, थोड़ा सा गरम मसाला, हल्दी पाउडर, स्वाद के अनुसार नमक। और ये मैंने कच्चे आम की ये खटाई बना के रखी थी वो डाल दी है। इसको थोड़ा सा भिगो के रख दिया था ताकि ये सॉफ्ट हो जाए अच्छे से। और ये देखिए हमने इसको भी पीस लिया है। अब ये जो मसाले हैं उसी में मिला देंगे हम वो। और ये देख रहे हैं ना, एक घंटे बाद इनका देखो एक एक करके इनको अच्छे से निचोड़ लेंगे ताकि इनका कड़वापन जो भी पानी इसका निकला हुआ है वो हम निकाल देंगे। ये देखिए नमक मिलाने से देखिए कितना सारा इसका पानी निकल गया है। अब करेलों को अच्छे से हम धो लेंगे। चाहे तो आप इसे वॉश ना करिए, ऐसे ही भर लीजिए, बट मैं इसे वॉश कर रही हूँ। ये देखिए अच्छे से मैंने वॉश कर लिया है। अब इसके हम डंडियाँ काट लेंगे ऊपर की हल्की हल्की। और देखिए इस तरीके से हमने सभी करेलों को फाड़ के रख लिया है बीच से। ये देखिए अब इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
मिक्स करने के बाद अब करेलों में हम अच्छे से ये स्टफ़ करेंगे। देखिए इस तरीके से सारे करेले हमें इसी तरीके से भर लेने ये देखिए मैंने सारे करेले इस तरीके से भर के रख लिए हैं। अब रख देंगे कढ़ाई में तेल। तेल को होने देंगे थोड़ा सा गर्म। देखिए तेल गर्म हो चुका था। अब ये करके हमने सारे करेले इसी में डाल देने हैं। और गैस की फ्लेम को रखना है हमें मीडियम मीडियम फ्लेम पे इसे हमें दो से तीन मिनट पकाएँगे। उसके बाद फिर से चेक करेंगे। ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। अब इसको हम हल्का सा पलट देंगे। ये देखिए हल्का हल्का कलर चेंज होने लग गया है। बस इसी तरीके से हमें इसे उलटते पलटते हुए पका लेना है। ये देखिए उसको अच्छे से पलटने के बाद फिर से हम इसे ढक के दो से तीन मिनट के लिए पकाएँगे। ये देखिए दो से तीन मिनट हो चुके हैं। ये देखिए कितने अच्छे से ये पक गए हैं। इस साइड से भी बस एक दो मिनट के लिए और इसी तरीके से इसको अच्छे से मिक्स करने के बाद ढक के फिर से पकाएँगे। ये देखिए एक दो मिनट हो चुके हैं। ये देखिए करेले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। अब गैस की फ्लेम को कर देंगे हम बंद। ये करेले करेले हमारे अच्छे से पक चुके हैं। ये देखिए अब इसे हम निकालेंगे बाउल में। देख रहे हैं ना कितने अच्छे से ये हमारे करेले बन के तैयार हो गए हैं। देखिए ये फटाफट से बन के तैयार हो गए। अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करना ना भूलें। बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी और मेरे फेसबुक चैनल को भी फॉलो ज़रूर करिएगा। Thank you for watching.